नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Rupal ki RASOI में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही सिंपल और बहुत ही टेस्टी सा रायता लेकर आई हूँ, जिसे हमने तैयार करा है चंदेलिया से। किसी किसी जगह इस भाजी को चौलाई भी कहा जाता है। तो ये देखिए इस तरह की होती है और इस टाइम आपको मार्केट में इजीली ये मिल जाएगी। तो अब हम इसे अच्छे से वॉश कर लेते हैं। अच्छे से हमने इसकी सारी मिट्टी निकाल ली है और इसे रख देते हैं साइड में। अब एक कढ़ाई गर्म होने रखी है, उसमें डाला है हमने दो चम्मच तेल। तेल को अच्छा सा गर्म होने देते हैं। डाल देते हैं आधा चम्मच जीरा, दो चुटकी डालेंगे हम इसमें हींग, दो सूखी लाल मिर्च हम इसमें डालेंगे और अच्छे से इन्हें हम भून लेंगे। जीरे की अच्छी सी खुशबू आने लगी है। अब इसमें डाल देते हैं अपनी चौलाई की भाजी को और अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं। बहुत जल्दी ये रेसिपी तैयार हो जाती है। अब इसमें डाल देंगे हम स्वाद अनुसार नमक। तो हरी सब्जी है तो हम इसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे, आधा ही चम्मच हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर, आधा चम्मच डाल देते हैं लाल मिर्च पाउडर और आधा ही चम्मच डाल देते हैं हम इसमें धनिया पाउडर। और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और एक मिनट तक हम इसे मसालों के साथ पकाएँगे। अब डाल देंगे इसमें हम लगभग आधा कप पानी और लीड लगाकर हम इसे छोड़ देते हैं जब तक कि हमारी जो भाजी है वो सॉफ्ट ना हो जाए। चेक कर लेते हैं तो आप देखेंगे हमारी भाजी एकदम सॉफ्ट हो चुकी है और जितना भी एक्स्ट्रा पानी है हम उसे सुखा लेंगे और एकदम हम इसे ठंडा कर लेते हैं। अब हमने लिया है दही और इसे अच्छे से हम फेंट लेंगे। दही को हमने अच्छे से फेंट लिया है और इसमें डाल देंगे हम अपनी तैयार करी हुई भाजी को और भाजी को भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं दही के साथ। तो भाजी हम मथनी से भी मिक्स कर लेंगे जिससे अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगी। तो दोस्तों तैयार है हमारी चौलाई दही वाली बहुत ही टेस्टी ये रेसिपी होती है। आप इसे ज़रूर तैयार करिएगा और ये रेसिपी आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.